मूली का सेवन तो आपने कई बार किया होगा लेकिन क्या सभी आपने मूली के पत्ते खाए हैं अगर नहीं तो अब खाना सुरू करते हैं क्योंकि इनने मूली के तूलना में अधित पोशकत तो होते हैं इसके अलावा इन पत्तों के सेवन से कंभीर बिमारियों को बढ़ने से रोका जा सकता है मूली के हर पत्ते में पूरी मूली के तूलना में धिरो पोशकत तो होते हैं इसके अलावा मूली के पत्ते आयरेम, कालसियम, फोलिक आसिट, विटामिन C, फास फोरस से भरपूर हैं जो सारीरिक कार्यों के लिए बहुत जरूरी हैं थाकान दूर करें अगर आपका सरी अक्सर थाका हुआ रहता है तो आपको मूली के पत्तों का सेवन सुरू कर देना चाहिए इसमें पुच्चि मात्रा में महजूद आयरेन और फास फोरस बोडी की इम्म्यूनिटे को बढ़ाने के लिए जाना जाता है वही विटामिन C, विटामिन A, थियामिन जैसे मिनरल्स भी थाकान से निपटने में मदद करते हैं पाइल्स का इलाज करें मूली के पत्ते बवासीर जैसी दर्तनाग इस्तितियों के लिए रामबाड इलाज सावित हुए हैं अपने एंटिबैक्टिरियल गुडों के कारण मूली के पत्ते सूजन को कम कर सकता हैं पीलिया रोग दूर करें मूली के पत्तों में पीलिया जैसे रोगों का इलाज करने के गुड़ हैं पीलिया में जब्यक्ति का सरीर पीला पड़ जाता है इस इस्तिती में मूली के पत्ते बहुत असरदार होते हैं जानकारी के अनुसार मूली के पत्तों का उप्योग खून के भीतर ऑक्सिजन की अपूर्थी को बेहतर बनाने के लिए होता है जो तुचा का पीलापन हटाते हैं पीलिया के लक्षड दिखने पर इसकी पत्तियों को कुचले और इसके आर्फों को छलने से छान ले इस रसको रो जाना दस दिनों तक भी है पीलिया एकदम धीक हो जाएगा इसकरवी को रोके मूली के पत्ते इसकरवी को रोकने में बहुत लाफकारी है आपको जानकर हैरत होगी कि मूली के पत्तों में जड़ों की तूलना में पर्याप्त मात्रा में विटामिन C होता है जो इसकरवी जैसे रोक को रोकने के लिए बहुत जरूरी है कठिया रोग में अराम दिलाए कठिया में घुटनों में सूजन की वज़ा से ब्यक्ति का चलना तो दूर कुछ देर खड़ा खोना भी मुश्किल हो जाता है मूली में बहुत सारे प्रिमसक तर्थो और विटामिन होते हैं जो हमारे स्वास्त को स्वास्त बनाने के लिए काफी है मूली के पत्तों के अर्कों को समान मात्रा में चीनी और पानी के साथ मिलागो पेष्ट बनाए इस पेष्ट को घुटनों के जोड़ों पर लगाने से दर्थ में बहुत आराम मिलेगा डाविटीज को बढ़ने से रोके मूली के पत्ते मदुमेह रोगियों के लिए बहुत फायर नयमंद है रोगी को इन्हें अपने आहार में जरूर सामिल करना चाहिए इनमें ऐसे कई गुड़ हैं जो ब्लट सुगर लेवल को कम करके मदुमेह को बढ़ने से रोकते हैं विसाख्त पदार्दों को बाहर निकाले विसाख्त पदार्दों के बाहर निकालने पर ही सरीर स्वस्त बन सकता है ऐसे में मूली के पत्ते आपका काम आसान कर सकते हैं तरसल मूली के पत्तों में भरपूर मात्र में पोसक तत्तों पाय जाते हैं ये पोसक तत्तों और एंटिबाक्टिरियल गुर्थ बोडी को डिटाउक्सिफाई करने में मदद करते हैं